आज हम मार्केट में मिलने वाली बहुत ही महंगी मिठाई घर पर बहुत ही कम समय और कम कीमत में बनाकर तैयार करेंगे। इसका नाम है ड्राई फ्रूट खजूर रोल। नमस्ते दोस्तों, मैं कविता, स्वागत है आपका Radha ki Rasoi भिवानी में। तो चलो रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। खजूर रोल बनाने के लिए प्लेट में हमने आधा आधा कटोरी काजू, बादाम, अखरोट और पम्पकिन सीड्स लिए हैं। सबसे पहले काजू, बादाम और अखरोट को बीच से आधा काटेंगे। गैस पर कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में टू टीस्पून पॉपी सीड्स डालकर लो फ्लेम पर तीन चार मिनट तक लगातार चलाते हुए ड्राई रोस्ट करने के बाद प्लेट में निकालेंगे। इसी कढ़ाई में टू टीस्पून देसी घी डालेंगे। हल्के गर्म घी में सारे नट्स और सीड्स डालेंगे। लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए इसे फ्राई करेंगे। नट्स को फ्राई करने से ये क्रंची होंगे, इनका स्वाद और कलर दोनों ही निखरेंगे। चार पाँच मिनट के बाद इसे प्लेट में निकालेंगे। प्लेट में हमने चार कटोरी सीड से निकली हुए खजूर लिए हैं। यदि मीठा ज़्यादा पसंद है तो पाँच कटोरी खजूर भी ले सकते हैं। खजूर ग्राइंडिंग जार में डालने से पहले एक बार चेक ज़रूर कर लें, क्योंकि एक भी गुठली होगी तो जार में अटकेगी। थोड़ा थोड़ा खजूर ग्राइंडिंग जार में डालकर ग्राइंड करेंगे। एक बार में ज़्यादा खजूर ना डालें, सारे खजूर हमने ग्राइंड कर लिए हैं। कढ़ाई में टू टीस्पून देसी घी डालेंगे। हल्के गर्म घी में ग्राइंड किए हुए खजूर डालेंगे और इन्हें लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे। खजूर की टॉप हम हटा देंगे क्योंकि यह मुंह में अटकेगी। चार पाँच मिनट फ्राई करने के बाद खजूर हमारे डो जैसे दिखने लगे हैं। खजूर ने कढ़ाई छोड़ दी है। गैस की फ्लेम ऑफ करेंगे। कढ़ाई हमने स्लैब पर रख ली है। अब खजूर में डालेंगे फ्राइड नट्स और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। खजूर थोड़े ठंडे होने पर इन सबको हमने हाथों से अच्छे से मिक्स कर लिया है। पहले खजूर के हम दो रफली रोल बनाएंगे। एक रोल बना लिया है और दूसरा रोल भी बन गया है। खजूर रोल हमने चॉपिंग बोर्ड के ऊपर रख लिया है। इसे अच्छे से मसलने के बाद इसका पतला और बड़ा रोल बनाकर तैयार करेंगे। किनारे दबा देंगे जिससे कि किनारों में भी अच्छी शेप आए और बीच से खाली न रहे। अच्छे से मसलने के कारण रोल में अच्छी शाइनिंग आ गई है। रोल को गार्निश करने के लिए इसके नीचे थोड़े थोड़े पॉपी सीड्स डालकर अच्छे से रोल करेंगे, जिससे कि पॉपी सीड्स रोल में अच्छे से सेट हो जाएं। जहाँ जहाँ पर पॉपी सीड्स नहीं लगे हैं वहाँ वहाँ पर थोड़े थोड़े पॉपी सीड्स और डालेंगे और इसे अच्छे से रोल करेंगे। ये हमारा ड्राई फ्रूट खजूर रोल बनकर तैयार है। दूसरा भी खजूर रोल बनाकर तैयार कर लिया है। खजूर रोल को सेट करने के लिए किसी कड़क वाली प्लास्टिक शीट या एल्यूमिनियम फाइल के अंदर रखकर अच्छे से कवर करेंगे, जिससे कि ड्राई फ्रूट्स, खजूर और खसखस अच्छे से सेट हो जाए। दोनों खजूर रोल को हमने डेढ़ से दो घंटे सेट होने रख दिया था। डेढ़ दो घंटे के बाद एल्यूमिनियम फाइल हटाकर खजूर रोल को देखते हैं। ये दोनों अच्छे से सेट हो गए हैं। अब इनसे मनचाहे साइज के मोटे या पतले पीसेस काट लें। यहाँ पर हमने खजूर रोल को आधा से पौना इंच के पीसेस में काट लिया है। खजूर रोल आपको दिखाते हैं कितने शानदार बने हैं, वो भी कितने कम समय, कम कीमत और हाइजीनिक तरीके से इजीली हमने घर पर ही खजूर रोल बनाकर तैयार कर लिए हैं। इन्हें आप एयर टाइट कंटेनर में पूरे दस से पंद्रह दिनों तक स्टोर कर सकती हैं।
आज की रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.